वेलकम बेक टो ब्रैंड लाइफ इंडिया और आज की शो में हम बात करने वाले हैं मर्साइडिस बेंच एक्यू सीरीज मर्साइडिस बेंच की जितनी भी एक्यू सीरीज की कार्स होंगी वो इलेक्ट्रिक होंगी फिर्स मॉर्ड वस शोन इन परिस मोर्शो इन तौन सेख्टे एलेक्रिक कार्स की बड़ती दिमांड को देखते हुए कंपनी ने डिसाइड के जो गोल फोर देर अपकमिंग फुचर कार्स पर्समें युचर को मैंटिक आसेड रसमान के जुचर को कि देखेंड को देखते हुए को परदेखेंड लेजिद के इन वेखेंड पर देखेंड सुचर को इक तफ पूम्पेशन देखेंड चाहता है That's why उन्होंने इंवेस्ट के हैं Whooping 1 Billion Dollars In Electric Cars Production आज हम बात करेंगे इनकी EQ Series की 3 बहुत ही जड़ा Important Cars की जो कि है EQA EQS and EQC तो सबसे पहले बात करेंगे EQA के लिए EQA is a basically Hatchback Car from Mercedes-Benz It's an electric version of second generation GLA Crossover It was released on 2020 It is bit of inspired by A-Class Car It has a range of 400 km And If we talk about Powertrain It generates 272 HP Power at 500 Nm Tor And if we talk about pricing It's 50,000,000,000 in India Now we talk about EQS EQS model is inspired by S-Class And it's full-size luxury sedan Electric car First model was based on Deweller Electric Architect platform It will be launched by 2022 If we talk about this range Range is 435 km In one full charge It generates 469 HP power And it's direct competition Tesla Model S Noise 0-60 We complete In 4.5 seconds Which is very impressive The model EQC Is a full electric luxury SUV इसका प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ था 2019 में यह कई कंट्री में अल्रेडी सेल आउट हो चुकी है बदन बहुत सारी कंट्री में अभी भी बाकी है इवन यूएज में भी यह लॉंच नहीं हुए है इसकी रेंज है 354 किलोमेटर बैटरी पैक है 80 kg लीथियम आयन बैटरी और इसका कर्व वेट है 2425 kg इसका प्राइज अभी रिवील नहीं हुए है बदन यह मोडल एक्स को कम्पीट कर रही है जिसका प्राइज सम्वेर राउंड 83,000 डॉलर्स है इसका कर रही है इसका कर disaster, जा फमझा गाराट बनृटर्स ही राउंड 2.00 मरक्षारी कर रही है इसका क्ष मे तॅर क्सक्छकी यूलर्स झाल झाल